Yes dear 11th class students, फिर आपके लिए एक छोटा सा वीडियो बनाने जा रहा हूं जिसमें मैं आपको 10 से 15 मिनट के अंदर बड़ी शांति से डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन का यूज करते हुए आपको कैलकुलस मेथड से इक्वेशन ऑफ मोशन का प्रूफ करना सिखाऊंगा। और आपको आती है इक्वेशन ऑफ मोशन, सबको आती है, आप नाइन्थ क्लास पर से पढ़ के आए हो, परंतु उसको कैलकुलस मेथड से नहीं करते आता है। आपने इक्वेशन ऑफ मोशन क्या पढ़ी है? Final velocity equal to initial velocity plus a into t. A क्या था? एक्सेलरेशन था। टी क्या था? टाइम था। यू क्या था? Initial velocity. मैं चाहूंगा कि जो मेरे ये वीडियो देख रहे हैं वो मोशन चैप्टर को नाइन्थ क्लास से पहले पढ़ लें, क्योंकि नाइन्थ क्लास में इन इक्वेशनों का प्रूफ मैंने नॉर्मल मेथड से करवाया है। V equal to u plus a t, second equation थी s equal to u t plus half a t square. Third equation of motion क्या थी हमारी? Two a s equal to v square minus u square. आज मैं आपको एक फोर्थ इक्वेशन भी पढ़ाऊंगा, उसको हम फोर्थ इक्वेशन ऑफ मोशन नहीं कहते हैं, फिर भी एज ए फोर्थ इक्वेशन हम उसका यूज कर सकते हैं। तो सबसे पहली इक्वेशन हमारे पास है v equal to u plus a t। हमको इसका डेरिवेशन करना है, v equal to u plus a t, इसका डेरिवेशन करना, वो भी कैलकुलस मेथड। जब कैलकुलस मेथड की बात करें मतलब इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन होता है rate of change of velocity per unit time. पढ़ा है आपने, सबने पढ़ा है। एक्सेलरेशन क्या होता है? Rate of change of velocity per unit time. और जब मैं डिफरेंशिएशन सिखा रहा था तब मैंने आपको बताया था कि हम वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन करते हैं तो क्या मिलता है? एक्सेलरेशन। जब वेलोसिटी का डिफरेंशिएशन क्या करते हैं तो क्या मिलता है? एक्सेलरेशन। तो यहां से मैं वेलोसिटी डीवी को क्या लिख सकता हूं? ए इंटू डी टी लिख सकता हूं। अब मुझे v चाहिए, dv से v चाहिए, dv से v चाहिए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा? इंटीग्रेशन। क्या करना पड़ेगा? इंटीग्रेशन। तो मैं दोनों ओर इंटीग्रेशन कर देता हूं, dv इक्वल टू कितना हो जाएगा? A dt। ओके, अब मेरे को यहाँ पे लिमिट भी यूज करना पड़ेगी। जब मैं गाड़ी को ऑब्जर्व करना चालू कर रहा हूं, उसकी इनिशियल वेलोसिटी मान ली u है, और उस वक्त आपकी वॉच में ऑब्जर्वेशन के लिए जो वॉच है, इनी स्टॉप वॉच है, उस पर आपका जीरो सेट था। जब आपकी टाइम t हो गया और तो गाड़ी की स्पीड कितनी हो गई? V हो गई। ओके, अब हम इंटीग्रेशन करेंगे तो dx का इंटीग्रेशन होता है x, dy का इंटीग्रेशन होता है y, इसलिए dv का इंटीग्रेशन होगा v, और लिमिट लगेगी u से v इक्वल टू, यहां a का नहीं होगा, किसका होगा? dt का, टाइम वाले टर्म्स का, तो a का तो होना नहीं है, किसका होगा? dt का। तो dt का कितना होगा? T, और लिमिट क्या लगेगी? जीरो से t। अब आपको लिमिट यूज करते आनी चाहिए। इस v की जगह अपर लिमिट वो भी v है, कोई दिक्कत नहीं, माइनस इस v की जगह नीचे वाली लिमिट कितना है, u इक्वल टू a बाहर है, इस t की जगह अपर लिमिट t माइनस इस t की जगह लोअर लिमिट जीरो। अब यहाँ प्लस सी नहीं करना पड़ेगा क्योंकि डिफिनाइट इंटीग्रेशन है, इनडिफिनाइट नहीं है। तो कितना हुआ, v minus u equal to कितना आएगा, a t, दिख रहा होगा क्योंकि t माइनस जीरो टी हो जाएगा और a से मल्टीप्लाई हो जाएगा। अब इस u को इधर ले आओ तो v इक्वल टू कितना हो गया, u प्लस ए टी, और इसी को आप क्या कहते हो, फर्स्ट इक्वेशन ऑफ मोशन। और ये पूरी जो इक्वेशन आई है ये इस कौन सी मेथड से आई है, इसको कौन सी मेथड कहा जाता है, कैलकुलस मेथड। नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब मैं इसके बाद आपको सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन समझाने जा रहा हूं, वो भी किस मेथड से, कैलकुलस मेथड से। चलिए ठीक है, तो सेकंड इक्वेशन के लिए आते हैं। रफ कर रहा हूं डियर्स। सेकंड इक्वेशन के प्रूफ के लिए हम फर्स्ट इक्वेशन को सामने लिखी हुई है। अब आपको बताया था वेलोसिटी क्या होता है, ये डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम होता है, D S by D T सिखाया था, या एस नहीं याद हो तो D X equal D X by D T पढ़ाया होगा मैंने, मैंने पढ़ाया था एक्स इक्वल टू एक इक्वेशन लिखी थी five T square plus something, और फिर मैंने डिफरेंशिएशन करा था, उससे वेलोसिटी निकाली थी, फिर उसका डिफरेंशिएशन करा था, एक्सेलरेशन निकाला था। यहाँ पर वेलोसिटी क्या होती है, डी एक्स बाई डी टी पढ़ा हुआ है अपना, वो लिख दिया। इक्वल टू क्या है, v इक्वल टू कितना होता है, u प्लस ए टी, उसको हमने वैसा का वैसा लिखा u प्लस ए टी को। ओके, अब dt को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दिया तो dx equal to u dt plus a t d t, ये हमने कर दिया। अब मुझे डिस्प्लेसमेंट निकालना है, मतलब लंबाई निकालनी, दूरी निकालना, लेंथ मैंने कितनी कवर करी ये पता करना है। तो इसका क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन। क्या करना पड़ेगा, इंटीग्रेशन। तो integration of dx equal to कितना आएगा, integration of u d t plus integration of a t d t. अब लिमिट को भी ध्यान से देखें, जहां से आपने ऑब्जर्व करना चालू करा, जनरली वो आपकी स्टॉप वॉच का टाइम जीरो आप मान के चलते हो, ठीक है। उस वक्त आप इनिशियली एक्स वन किलोमीटर के पोल पे खड़े थे, जब गाड़ी चालू करते हैं तो कहीं ना कहीं इनिशियल पॉइंट होता है आपका, उस इनिशियल पॉइंट को आपने एक्स वन मान लिया। आप गाड़ी चल रही है, आपने टी समय पश्चात कितने टाइम बाद, टी टाइम बाद आपने गाड़ी में डिस्प्लेसमेंट नोट किया, किस पॉइंट पे पहुंच गए आप, एक्स टू पॉइंट पे पहुंच गए हैं। तो जहां से स्टार्ट किया वो एक्स वन चलते चलते कहां पहुंच गए आप, एक्स टू, ठीक है। और जब स्टार्ट किया था तब वॉच में आपका जीरो हो रहा था, और आखिरी में कितना हो गया, टी हो गया टाइम। dx का इंटीग्रेशन होता है x और लिमिट लगेगी एक्स वन से एक्स टू, ओके। U का नहीं होगा, u बाहर आ जाएगा, dt का कितना हो जाएगा, t, और लिमिट आ जाएगी जीरो से टी। अब यहाँ देखें, ध्यान से देखें, केवल इंटीग्रेशन से ए बार टी डी टी है, टी डी टी एक पावर बढ़ जाती है इंटीग्रेशन में, जैसे एक्स डी एक्स होता तो हम क्या लिखते, एक्स स्क्वायर बाय टू। इसी प्रकार यहाँ टी डी टी है तो ये क्या हो जाएगा, टी स्क्वायर बाय टू, कितना हो जाएगा, टी स्क्वायर बाय टू। बस आप यहाँ पर कॉन्सेप्ट यूज करें, लिमिट रखना चालू करें। इस एक्स की जगह अपर लिमिट एक्स टू, इस एक्स की जगह माइनस करके lower limit x one, okay, u बाहर, इस टी की जगह upper limit t minus zero plus, ये हाफ बाहर कर दूंगा पहले मैं, हाफ ए बाहर हो गया है, इसकी लिमिट भी जीरो से टी थी, तो इस टी की जगह क्या रखूंगा, upper limit t square minus इस टी की जगह रखूंगा लोअर लिमिट जीरो, तो जीरो का स्क्वायर, ओके। अब बस आप ये बताओ कि डिस्प्लेसमेंट किसको कहते हो, final position minus initial position, तो ये फाइनल पोजीशन, ये initial position, final minus initial position बराबर क्या होता है, डिस्प्लेसमेंट। तो x two minus x one क्या हो गया आपका डिस्प्लेसमेंट, तो इसको एस लिखा इक्वल टू, ये इक्वल टू लिखा, टी माइनस जीरो टी होता और यू से मल्टीप्लाई हो गया तो कितना हो गया, यू टी हो गया। फिर क्या लगा है, प्लस प्लस लिखा, हाफ लिखा था, ए लिखा था, और टी स्क्वायर माइनस जीरो का स्क्वायर मतलब टी स्क्वायर। अब आपको देखना होगा, समझना होगा ये इक्वेशन कहीं पड़ी हुई है, S equal to U T plus half A T square, yes, ये हमारी कौन सी इक्वेशन है, सेकंड इक्वेशन ऑफ मोशन है। बड़ी आसानी से आगे कैलकुलस मेथड से मैं हट जाता हूं, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये हमने कॉन्सेप्ट यूज किया था, ओके, ले लिया होगा, नोट कर लीजिए। अब मैं आपको क्या लें समझाने जा रहा हूं, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। क्या समझाने जा रहा हूं, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन का डेरिवेशन, वो भी कैलकुलस मेथड से। एक बात का ध्यान से समझ लेना, ये इक्वेशन याद हो जाने से या इनके डेरिवेशन याद हो जाने से फिजिक्स आ जाएगा ऐसा नहीं है। ये तो ठीक है, आपको डेरिवेशन रट लोगे तो आप इलेवेंथ में कुछ अच्छा कर लोगे, बट कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में इन इक्वेशनों का यूज करते आना चाहिए, जो न्यूमेरिकल्स दिए जा रहे हैं उनमें इनका यूज करते आना चाहिए। और मैं अभी एक दो और थ्योरी के लेक्चर्स मेरे वीडियो बनेंगे, उसके बाद दस वीडियो, लगभग दस वीडियो न्यूमेरिकल्स के ही बनाऊंगा, और वो भी नीट और जेई में आए हुए न्यूमेरिकल्स का बनाऊंगा। बाकी एनसीईआरटी के तो आप कर ही लोगे। जब मैं जेई और नीट के न्यूमेरिकल सीखूंगा तो इनडायरेक्टली क्या होगा, कॉम्पिटेटिव की भी तैयारी हो जाएगी, और आपको यह भी समझ में आ जाएगा कि पूरी ग्यारहवीं में हमको किस लेवल पे पढ़ना और किस तरीके से पढ़ना है कॉम्पिटेटिव के लिए। चलिए, हमको थर्ड इक्वेशन लानी है, इसका थोड़ा सा डिफरेंशिएशन देखते हैं कैसे होता है। एक्सेलरेशन इक्वल टू क्या पढ़ रखा है, डीवी बाय dt पढ़ा हुआ है। थोड़ा सा यहाँ इसको याद रखना पड़ता है इसके डेरिवेशन के वक्त, क्योंकि अपन इलेवेंथ में शुरुआत में आते हैं तो इलेवेंथ में शुरुआत में कुछ चीजें याद भी रखनी पड़ती है। डीवी बाई dt into, इसको वन लिख सकते हैं, वन लिखने में तो कोई दिक्कत नहीं है, और वन का मल्टीप्लिकेशन करना है मत, वन को हम dx बाई dx भी लिख सकते हैं।
कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या करते हैं, इस dx को इधर शिफ्ट किया, dt को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर सकते हैं, आपस में 5 into three into three into five कर सकते हैं, ऐसा कोई नहीं दिक्कत नहीं है। तो dv बाय कितना हो जाएगा, dx into ये कितना हो जाएगा, dx by dt equal to कितना आ जाएगा, a। मैं उन मेथडों से कर रहा हूं जो सिंपल तरीके से आपको समझ में आ जाए, ठीक है, नहीं तो इनको और बहुत इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन के डेप्थ में उतर के समझाऊं तो और अलग बात होगी, ग्राफिकल से समझो तो अलग बात होगी। मैं अभी उनमें उलझाना नहीं चाहता हूं। आपने इलेवेंथ में अभी अपने छोटे छोटे नन्हे मुन्ने कदम रखे हैं और मैं आपको पहाड़ नहीं चढ़ाना चाहता हूं। ये dx by dt क्या सिखाया था, वेलोसिटी। क्या सिखाई थी, dx by dt velocity होती है। तो ये a को तो a लिखा, इस पूरे को क्या लिख दिया, v, और कितना हो गया dv by dx। इस dx को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो a dx equal to कितना हो जाएगा, v dv। अब दोनों और इंटीग्रेशन कर दो, क्या कर दो, इंटीग्रेशन, ठीक है। इंटीग्रेशन अपन यहां करेंगे। इंटीग्रेशन किसका करना है, a dx का। इधर इंटीग्रेशन किसका करना है, v dv का। कैलकुलस मेथड है, करना ही है अपने को, तो यहाँ, यहाँ कैलकुलस मतलब इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन की हेल्प लेना है। इनिशियल यहाँ पर अपने को लिमिट लगाना है, तो यहाँ dx के रेस्पेक्ट में कर रहे हो मतलब x वाली लिमिट, और यहाँ dv लिखा है मतलब वेलोसिटी वाली लिमिट। इनिशियल पोजीशन को हम x1 कहते थे और फाइनल पोजीशन को हम x2 कहते थे। इसी प्रकार इनिशियल वेलोसिटी को u मानते हैं और फाइनल वेलोसिटी को क्या मानते हैं, v। मतलब x1 position पे गाड़ी की स्पीड u थी, x2 position पे गाड़ी की स्पीड v है। ओके, a बाहर, dx का इंटीग्रेशन कितना होगा, x, limit कितनी होगी x1 से x2 equal to v dv। जैसे अभी मैंने x dx का सिखाया था x स्क्वायर बाय टू, तो v dv का होगा v स्क्वायर बाय टू और लिमिट कितनी हो जाएगी u से v। Okay, ये जो टू बाहर आएगा, बाहर आएगा, ठीक है, a, और यहां लिखा अपर लिमिट यूज करूंगा x2 minus x1 lower limit. Okay, ये हाफ बाहर कर लिया और ब्रैकेट में क्या बचा आपका, v square, ठीक है। अब इस v की जगह अपर लिमिट यूज करूंगा तो v square minus इस v की जगह लोअर लिमिट you use करूंगा तो u square आ जाएगा। ओके, अब देखें इस टू को इधर मल्टीप्लाई कर दिया टू ए, और final position minus initial position, याद आया क्या था, डिस्प्लेसमेंट एस इक्वल टू, अब यहाँ क्या बचा, v square minus u square. अब ये तो आपकी पड़ी हुई इक्वेशन है, इसी को क्या कहते हैं, थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशन। तो मैं चाहूंगा एक बार इसको थोड़ा सा नोट कर ले। कई बार बच्चे थर्ड इक्वेशन ऑफ मोशंस में गड़बड़ी करते हैं क्योंकि यहाँ पे एक मन से एक स्टेप उठाई गई है कि यहाँ dx by dx का मल्टीप्लाई कर देते हैं, फिर dx को उसके नीचे ले लेते हैं, dt को इसको नीचे ले लेते हैं। इसके बाद तो समझ में आ जाता है कि क्या करना है, बस ये जो मन से एक स्टेप लेते हैं वो थोड़ी सी वहां पे हम भूल सा जाते हैं। तो ये मेरी तीनों इक्वेशन ऑफ मोशन आई है, किससे आई है, कैलकुलस मेथड से। अब मैंने कहा था कि मैं आपको एक फोर्थ इक्वेशन भी सिखाऊंगा, फोर्थ इक्वेशन नहीं है अलग से, एक्चुअली ये डिस्प्लेसमेंट इन nth second है। पर्टिकुलर देखिए 5 सेकंड्स में कितना हुआ और पांचवें सेकंड में कितना हुआ, लॉट ऑफ डिफरेंस समझ में आ रहा है। How much displacement in 6 second और सिक्स्थ सेकंड, दोनों में बहुत अंतर है। आपने टोटल 10 डेज में कितनी इनकम की है वो एक अलग मैटर, मैटर होता है, और 10th day पर आपकी कितनी इनकम हुई है ये एक अलग मैटर है। Is it clear? आपने होमवर्क किया, 5 दिनों में कितना होमवर्क किया और पांचवें दिन कितना होमवर्क किया, दोनों में अंतर है। 5 दिनों में मतलब पूरे पांचों दिनों का सम होता है। जैसे ये, तो ये जो इक्वेशन है S equal to U T plus half A T square, ये क्या बताती है? जैसे टी की वैल्यू मैंने रख दी 10 सेकंड, तो 10 सेकंड्स में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ, मतलब कुल 10 सेकंड का डिस्प्लेसमेंट बताएगी है। ये 10वें सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ ये नहीं बताएगी, मतलब पर्टिकुलर 10th second में गाड़ी कितनी चली ये इक्वेशन नहीं बता सकती। ये इक्वेशन केवल क्या बताती है, कुल 10 सेकंड में कितना चला। तो अब हम क्या इक्वेशन लाएंगे, particular displacement in nth second, दिए गए nth second, जो nth second है उसको एस nth लिखते हैं हम लोग, इसका डिस्प्लेसमेंट का फॉर्मूला लाएंगे। मैं अभी लिखूंगा नहीं, लेकर आऊंगा और फिर उसके बाद हम वहां पर उसको रखेंगे कैसे निकाला जाए। तो can I rub this, ले लिया होगा स्क्रीनशॉट, लिख लीजिए। आप लोग मोबाइल टेक्नोलॉजी वाले हो इसलिए स्क्रीनशॉट चिल्लाता हूं, कभी अगर कंप्यूटर कंप्यूटर पे पढ़ोगे तो भी स्क्रीनशॉट तो आ ही जाता है दोस्तों। देखें, अब मान लीजिए कि कोई व्हीकल एन सेकंड तक चला, जैसे कि 10 दिनों तक आपने होमवर्क किया, तो 10 दिनों तक जो होमवर्क किया है वो आप लिखते गए करते गए, और जो 9 दिन तक होमवर्क किया था वो भी आपके पास है। तो टोटल 10 दिनों के होमवर्क में से 9 दिनों के होमवर्क को मैं माइनस कर लूं तो आपने जो 10th day पे होमवर्क किया है वो आपको पता चल जाएगा। इसी प्रकार यहां पर भी क्या करेंगे, ये जो एस है पहले हम एस एन निकालेंगे और एस एन माइनस वन निकालेंगे। एस एन मतलब टोटल एन सेकंड्स तक में गाड़ी ने कितना चला, फिर एन माइनस वन सेकंड्स में कितना चला, और इसमें से इसको क्या कर देंगे माइनस, तो आपको क्या आ जाएगा S N H. S N H निकालने का मतलब क्या है, एस एन में से किसको माइनस करना है, एस एन माइनस वन को। फिर समझा रहा हूं, किसी ने फॉर एग्जाम्पल 5 दिनों तक होमवर्क किया, ओके, और उसने पांचवें दिन किया, कितना किया ये पता करना है, तो 5 दिनों के होमवर्क में से 4 दिनों तक जो 4 डेज तक उसने होमवर्क किया है उसको मैं क्या कर दूं माइनस, तो फिफ्थ डे पे कितना होमवर्क होगा पता चल जाएगा। यहां पर भी यही कर रहा हूं कि एन सेकंड में गाड़ी कितनी चली वो निकाल लेता हूं, U N plus half A N इसके जहां टी था वहां पे एन लिख दिया। अब उससे एक सेकंड पहले वाली बात करूं, एन माइनस वन सेकंड में कितनी गाड़ी चली, U N minus one plus half A N minus one का होल स्क्वायर। बस जहां एन, एन लिखते थे वहां एन माइनस वन रख दिया। अब इसमें से इसको क्या करना है, माइनस कर लिया जाए।
आपको तो आता है, माइनस करने में आपको कोई दिक्कत नहीं है। एक बार मैं यहाँ लिख लेता हूँ, U N plus half A N square लिखा, फिर माइनस लगाया, थोड़ा सा ब्रैकेट यूज करना चाहिए। कितना होगा ये आपका U N minus U plus half A, इसका होल स्क्वायर ओपन करते आना चाहिए आपको। कितना होगा एन स्क्वायर प्लस वन का भी स्क्वायर आएगा तो मतलब हाफ ए आएगा, फिर माइनस आएगा, माइनस कितना आएगा टू ए बी मतलब टू एन आएगा, टू एन में इसको हाफ ए को मल्टीप्लाई करेंगे तो हाफ से टू कट जाएगा तो मतलब कितना आएगा आपका ए एन। ये भैया आपको होल स्क्वायर ओपन अलग से कर लेना चाहिए, जिसको मेरी ये बात समझ में नहीं आई हो इसको होल स्क्वायर ओपन कर ले और हाफ से मल्टीप्लाई कर लें तो उसको ये तीन टर्म दिखाई दे जाएंगे। ठीक है, अब क्या किया जाए, आप यहां से थोड़ा सा देखें कि क्या क्या टर्मिनोलॉजी आपकी बची होगी, देखने पे पता चलेगा जब ये माइनस अंदर जाएगा तो क्या क्या होगा। देख ले, U N plus half A N square, ये माइनस यू एन, ये आगे जाके इससे मरेगा, मरने दो बाद में, प्लस यू, फिर minus half A N square, ये हाफ ए एन स्क्वायर इस ए एन स्क्वायर से कैंसिल हो जाएगा, फिर कितना हो जाएगा माइनस हाफ ए प्लस कितना आ जाएगा ए एन। जो जो भी है आपके पास काटा पीटी के लिए काट दो, यू एन से यू एन कट गया, हाफ ए एन स्क्वायर से प्लस का ए एन स्क्वायर कट गया। अब जो जो बचा है उसको थोड़ा सा सिस्टमेटिक लिख लेते हैं, बस ये आपका यहाँ आंसर आ जाएगा। अपन displacement in particular nth second निकाल रहे हैं तो कितना बचा होगा, एक यू बचा, ठीक है, और कितना बचा इसको थोड़ा सा आगे पीछे लिख ले, माइनस वाले को पीछे लिख लेंगे, A N minus half A है, ओके। तो यहां से आप चाहें तो हाफ ए को कॉमन निकाल ले या केवल ए को कॉमन निकाल ले, ओके, तो भी आ जाएगा। चलो मैं यू और मैंने प्लस हाफ ए को कॉमन निकाल लिया और ये आ जाएगा आपका टू एन माइनस वन। तो this is the formula for displacement in nth second. कितना होता है यू प्लस हाफ ए, जैसे U T plus half A T square होता ना, तो यहाँ से टी हट गया, U plus half A two N minus one, कितना आया यू प्लस हाफ ए, कितना आया यहाँ पे two N minus one. This is the formula for displacement in particular given nth second. तो इस प्रकार से मैंने आपको चारों इक्वेशन ऑफ मोशंस का प्रूफ किससे सिखा दिया, कैलकुलस मेथड से। ग्राफिकल मेथड से भी सीखूं क्या, अगले वीडियो में ग्राफिकल मेथड से, ठीक है। Thank you.